स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel Rajabhoj ITI पे। दोस्तों जो 8 अगस्त का पेपर हुआ था फर्स्ट पेपर, उसमें कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे, क्या क्वेश्चन आया था, क्या लेवल था, मैं बच्चों से एनालिसिस करवाया हूँ। बच्चे ने बताया कि सर यहाँ यहाँ से क्वेश्चन आए थे। उसी क्वेश्चन को मैं लेकर एक बार फिर आपके सामने आया हूँ, जो बच्चे के द्वारा बताया गया है, जो छात्र पेपर देकर आ चुके हैं वही बताए हैं कि सर यहाँ से क्वेश्चन आया है, कहाँ कहाँ के किस किस टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन उठाए गए थे इस बार, सारी चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखना, सारी आज के पेपर का खुलासा हो जाएगा कि आज के पेपर में कितने क्वेश्चन आए थे, कैसे क्वेश्चन आए थे। जितना छात्रों ने बताया, मैं उनको व्हाट्सएप नंबर दिए थे, वो मुझे क्वेश्चन शेयर किए थे। चलिए मैं आपको एक एक करके क्वेश्चन बता देता हूँ, आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिए। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you. जैसा कि दोस्तों सबको मालूम है कि फर्स्ट अपना सेकेंड ईयर का जो पेपर है, पहला टॉपिक जनरेटर है, पहला क्वेश्चन जनरेटर से ही उठाया है। जैसे लिखा है कि जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, ये क्वेश्चन आ चुका है, इसी साल 8 अगस्त 2022 को आया था। इसका राइट आंसर होगा यांत्रिक यानी मैकेनिकल ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है डीसी जनरेटर के द्वारा। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, डीसी मशीन में वे कौन से दो बिंदु हैं जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं। अब आपको ये बताना है कि ऐसे दो पॉइंट बताना है जो ब्रश प्रतिरोध को मापता है। ऑप्शन जैसे पहला दिया है विपरीत ब्रश के बीच प्रतिरोध, ऑप्शन बी दिया है ब्रश और कम्यूटेटर राइजर के बीच प्रतिरोध, ऑप्शन सी दिया है ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध, ऑप्शन डी दिया है ब्रश और आर्मेचर कंडक्टर के बीच प्रतिरोध। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा सी नंबर होगा, ब्रश और कम्यूटेटर के बीच प्रतिरोध को मापते हैं, यही दो बिंदु हैं डीसी मशीन में। इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। ये जैसे आपका आर्मेचर था, यहाँ पे कार्बन ब्रश लगाया जाता है, जो कार्बन ब्रश और कम्यूटेटर के बीच का रेजिस्टेंस होता है उसी के दो बिंदु होते हैं, वहीं में मेजर करते हैं। अगला प्रश्न है, डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? ये प्रश्न आ चुका है, आप लोग रट लेना, दोबारा भी आ सकता है, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। पहला दिया है ब्रश को नुकसान से बचाए, दूसरा दिया है अवशिष्ट चुंबकत्व की रक्षा करे, तीसरा दिया है आर्मेचर में शॉर्ट सर्किट से बचे, चौथा दिया है जनरेटर अतिभारित करने से बचे। ठीक, डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? क्योंकि जो शेष चुंबकत्व होता है उसकी रक्षा करे, शेष चुंबकत्व को खत्म ना करे।
अगला प्रश्न जैसे आया था, आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? आर्क वेल्डिंग आपने देखे होंगे, राड वाला वेल्डिंग मशीन होती है। ऑप्शन चार दिए है, शंट जनरेटर, सीरीज जनरेटर, विभेदक यौगिक, संचाई। विभेदक होता है डिफरेंशियल, संचायक होता है कंपाउंड जनरेटर। इसका राइट आंसर होगा डिफरेंशियल यौगिक जनरेटर, यानी विभेदक यौगिक जनरेटर। विभेदक होता है डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर को हम लोग आर्क वेल्डिंग के लिए ही यूज करते हैं, ये आप लोग ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, बड़ी क्षमता के डीसी जनरेटर योक बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? पहला दिया कास्ट आयरन, दूसरा दिया है नर्म लोहा, तीसरा दिया है एल्युमिनियम, चौथा दिया है रोल्ड स्टील। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होगा डी नंबर, रोल्ड स्टील। दोस्तों जो जनरेटर की बॉडी बनाई जाती है रोल्ड स्टील की बनाई जाती है। अगला प्रश्न दिया गया है, आर्मेचर बाइंडिंग प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? दोस्तों जो आर्मेचर बाइंडिंग है तो उसका जो प्रतिरोध मापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं वो होता है केल्विन ब्रिज। केल्विन ब्रिज के माध्यम से हम लोग आर्मेचर बाइंडिंग का प्रतिरोध मेजर करते हैं। सारे क्वेश्चन रट्टा मार के रखना। अगला प्रश्न दिया है, कौन सी कुचालक सामग्री श्रेणी बी के कुचालक की है? ऑप्शन ए है कपास, ऑप्शन बी है बांस, ऑप्शन सी है फाइबर ग्लास, ऑप्शन डी है चमड़े का कागज। तो दोस्तों चार ऑप्शन में से जो फाइबर ग्लास है ये बिल्कुल गलत है। ठीक, आपने निमी के क्वेश्चन पे देखा होगा, निमी के पेपरों पे, तो ये पेपर में नहीं है। ठीक, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा बांस। Correct answer is B number होगा। बांस जो है तो श्रेणी बी के कुचालक के अंतर्गत आती है। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न की ओर क्या है, आर्मेचर को संतुलित करने का सबसे प्रभावी तरीका कौन सा है? दोस्तों जो आर्मेचर है उसको संतुलित करने का सबसे प्रभावी तरीका स्थैतिक संतुलन, गतिशील संतुलन, काउंटर संतुलन के साथ संलग्न, सीसा भार संतुलन के साथ प्लग किया गया। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा बी नंबर होगा, गतिशील संतुलन। आर्मेचर को संतुलित करने का सबसे प्रभावी तरीका है। अगला प्रश्न जैसे दिया गया है, बाइंडिंग में टेप का उद्देश्य क्या है? दोस्तों जो बाइंडिंग होती है उसमें जो टेप का मेन उद्देश्य क्या है पूछा गया था। क्वेश्चन आ चुका है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो इसका जो राइट आंसर होगा तो ये होगा सी नंबर, कंडक्टर को लपेटने के लिए। ठीक, बाइंडिंग जो टेप होते हैं, टेप के माध्यम से कंडक्टर को हम लोग लपेट देते हैं। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, थ्री कला यानी थ्री फेस मोटर में बाइंडिंग के बीच कला विस्थापन क्या है? जो थ्री फेस मोटर में बाइंडिंग के बीच कला विस्थापन है फेस एंगल। सबको मालूम होगा कि थ्री फेस के बीच 120 अंश का डिफरेंस होता है और सिंगल फेस में 90 अंश का होता है। दोस्तों ऐसे इसके पहले सारे क्वेश्चन मैं करवा दिए हूँ, आपने पुराने वीडियो देखे होंगे तो आप पास हो सकते हो, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। हेक्साडेसिमल संख्या प्रणाली में कितने वर्ग होते हैं सबको मालूम होगा। जो हेक्सा हेक्साडेसिमल होता है उसमें 16 अंक होते हैं संख्या प्रणाली पे। Right answer D number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, कौन सा फिल्टर सर्किट रेक्टिफायर सर्किट में वोल्टेज स्पाइक्स को हटाने में सक्षम होता है? दोस्तों जो वोल्टेज में स्पाइक्स आ जाते हैं तो उसको कौन सा फिल्टर हटा सकता है? तो यहाँ पे तीन चार फिल्टर हैं, एल सी, आर सी, संधारित्र इनपुट फिल्टर, श्रेणी प्रेरकत्व। तो दोस्तों जो एल सी फिल्टर है तो ये जो रेक्टिफायर में स्पाइक्स आते हैं उसको हटा देता है। अगला प्रश्न दिया है, सी आर ओ द्वारा किस मात्रा को मापा जा सकता है? दोस्तों सबको मालूम होना चाहिए जो सी आर ओ है, सी आर ओ के द्वारा हम लोग क्या नाप सकते हैं? फ्रिक्वेंसी। सी आर ओ होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, ठीक, उसके माध्यम से हम लोग फ्रिक्वेंसी का मेजर करते हैं। Right answer A number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पावर कंट्रोल सर्किट में डायस का उद्देश्य क्या है? दोस्तों जो पावर कंट्रोल सर्किट है उसमें जो डाइस होती है, डाइस का मेन उद्देश्य ये है ट्रिगर करने के लिए। बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ट्रांजिस्टर में आधार सामग्री का विशेष गुण क्या है? जो ट्रांजिस्टर होती है, ट्रांजिस्टर पे एमीटर, कलेक्टर, बेस, इन जिसको आधार बोलते हो, आधार होता है हल्के से डोप किया होता, बहुत पतला होता है। अगला प्रश्न दिया गया है, क्लास ए एम्पलीफायर का मुख्य लाभ क्या है? दोस्तों जो क्लास ए प्रकार का एम्पलीफायर है उसका मेन लाभ पूछा गया है, ये होगा न्यूनतम विकृति। Right answer is A, A number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रिक्तीकरण कैसे नहीं, रिक्तीकरण क्षेत्र कैसे व्यवहार करता है? तो इसका रिक्तीकरण जो क्षेत्र होता है ये किस तरह व्यवहार करता है? कुचालक के रूप में। कुचालक का मतलब समझते होगे, एक होता है सुचालक, कुचालक। कुचालक यानी इंसुलेटर की तरह।
अगला प्रश्न दिया गया है, पैनल बोर्ड असेंबली में किस उपकरण से बचा जाता है? दोस्तों जो पैनल बोर्ड असेंबली होती है उसमें बचने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं? चार ऑप्शन दिया है, इसका राइट आंसर होगा सेंसर। हम लोग पैनल बोर्ड असेंबली में सेंसर्स के माध्यम से उपकरण को बचा सकते हैं जो उपकरण लगे होते हैं। आपने देखा होगा पैनल बोर्ड, बड़े-बड़े पैनल बोर्ड लगाए जाते हैं। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत है। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, किस सर्किट में लिमिट स्विच का उपयोग किया जाता है? सबको मालूम होगा कि जो लिमिट स्विच होती है ये एक कंट्रोलिंग डिवाइस है, कोई भी चीज़ को कंट्रोल करती है। इसका राइट आंसर होगा लिफ्ट। दोस्तों जो लिमिट स्विच होती है, जैसे लिफ्ट ऊपर जा रही है उसको रोक देती है। अगला प्रश्न दिया गया है, कौन सी डिवाइस अनुक्रमिक नियंत्रण प्रणालियों में संचालन को नियंत्रित करती है? ऐसी कौन सी डिवाइस है जो अनुक्रमिक नियंत्रण प्रणाली में संचालन को नियंत्रित करती है? ऑप्शन ए है टाइमर, ऑप्शन बी है relay, option C contactor, option D है control transformer. Right answer A number होगा टाइमर। जो होता है तो एक अनुक्रमिक नियंत्रण, अनुक्रमिक मतलब एक टाइम पर कंट्रोल करता है प्रणाली को, कंट्रोलिंग नियंत्रण प्रणाली है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके पेपर पे आ चुके हैं।